क्या कभी आपने किसी कबूतर के ऊपर FIR दर्ज होते सुना है? अगर नहीं तो एक ऐसी ही अजब गजब घटना सामने निकल कर आई है, जिसको जानने के बाद आपको भी यकीन नहीं होगा। घटना पंजाब की है। यहाँ एक संदिग्ध कबूतर को पकड़ा गया। उसे पकड़े जाने के बाद पंजाब पुलिस ने उस FIR दर्ज कर दी। दरअसल घटना कुछ यूं थी कि कबूतर भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा के पास संदिग्ध हालात में मिला। उस दौरान बीओपी रोरनवाला के पास एक कांस्टेबल अपनी ड्यूटी पर था कि तभी एक कबूतर उसे एक पास आ गया। कांस्टेबल ने जब उसे ध्यान से देखा तो उसके पैरों में एक कागज का टुकड़ा बंधा था। FIR की माने तो कांस्टेबल ने जैसे ही इस संदिग्ध कबूतर को देखा, उसने फौरन उसे पकड़ लिया। कबूतर को पकड़ने के बाद उसने इस घटना की सूचना पोस्ट कमांडर ओमपाल सिंह को दी। घटना को देखते हुए टीम ने जांच की शुरुआत की। जांच के दौरान कबूतर के पैरों में बंधे कागज को खोला गया। कागज को जब खोलकर देखा गया तो उसमें एक संदिग्ध नंबर लिखा हुआ मिला। ये नंबर क्या था? इसे किस उद्देश्य से कबूतर के पैरों में बांधकर भेजा गया था? अभी तक इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी गई है। हालांकि कबूतर के ऊपर अमृतसर के कहागढ़ पुलिस थाने में केस दर्ज कर लिया गया है। रिपोर्ट की माने तो कबूतर काले और सफेद रंग का है। यह 17 अप्रैल की शाम को पकड़ा गया था। इस दौरान कांस्टेबल नीरज कुमार बीओपी रोरनवाला के पास ड्यूटी कर रहे थे। अचानक यह कबूतर कहीं से आकर उनके कंधे पर बैठ गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कैंप से पाकिस्तान की चौकी की दूरी महज 500 मीटर है। इससे पहले भी कई सारे ऐसे मामले सीमारेखा पर देखे गए हैं। पिछले साल 2020 में ऐसा ही एक मामला जम्मू कश्मीर में कठुआ से सामने निकल कर आया था। इस दौरान भी पाकिस्तान की जासूसी करने के लिए एक कबूतर को हिरासत में लिया गया था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।